Hello traders and welcome to the studio. Member Persistent को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमने अपनी एक एंट्री ली है 5038 पर। हालांकि ये एंट्री हमें और थोड़ा सा पहले मिल सकती थी, जिससे कि हमारी क्वांटिटीज़ और बढ़ जाती और एक अर्ली एंट्री हो जाती, बट क्योंकि प्राइस के मूवमेंट्स काफ़ी ज़्यादा थे तो हमने यहाँ पर रिस्क लिया नहीं और एंट्री ले ली। हाँ, क्वांटिटीज़ हमने करीब 130 क्वांटिटीज़ पच्चीस रुपये के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर एक्टिवेट किए हैं। अपनी स्टॉप लॉस हमने लगाया हुआ है 5063 पर हमारा स्टॉप लॉस है। क्या रीज़न है यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाने का? बिकॉज इस जगह पर एक रेजिस्टेंस बन रहा है यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। अभी और छोटा टाइम फ्रेम करेंगे तो आपको दिखेगा प्राइस ने क्या किया है, हमारे इस वाले सपोर्ट को तोड़ करके ये नीचे की तरफ गिर गया है। देखिए ये स्विंग लगा, इस स्विंग के ऊपर ये जो ब्लैक वाली कैंडल का आप हाई देख रहे हो, यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा हुआ है।
तो क्या होगा ना,
हमारे लिए आज का एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस मिल गया है एंड ये अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट है जो कि अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने के एरिया के जस्ट नीचे है। बेफिक्र होकर के हम बैठ सकते हैं। अगर हमारा ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन सही है और वाकई में प्राइस को अगर नीचे की तरफ जाना है तो बहुत अच्छा मूवमेंट परसिस्टेंट के अंदर हमें आज के दिन मिलेगा। टारगेट्स जो हमने इसके अंदर अपने लगा रखे 4920 पर हमारे टारगेट लगे हुए हैं। 4921 एक्चुअली ये 4920 था, एक रुपये एक रुपये पचास पैसे का कुछ हमने बफर दे करके प्राइस को ऊपर की तरफ रख दिया। टारगेट्स ये क्यों है, डेली टाइम फ्रेम पर इसका आंसर हम लोगों को मिलेगा, क्योंकि ये इसका एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। यहाँ पर प्राइस ने क्या किया था, एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया एंड यहाँ से मार्केट सीधे नीचे की तरफ आ गई, क्योंकि मार्केट अप साइड की तरफ है और अपने जो लास्ट रेजिस्टेंस था इस रेजिस्टेंस से नीचे की दिशा में गिर रही है, तो इसका जो सबसे पास का सपोर्ट एरिया है वो ये वाला है। इस वजह से हमने इसके अंदर जो टारगेट्स लगा रखे हैं एग्जैक्ट इस लेवल के पास में हमारे टारगेट, क्योंकि मार्केट दो दिन से अप साइड की मूवमेंट्स दिखा रही है। वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग भी आप देखोगे तो प्राइस हमारा अप साइड की तरफ तो जा रहा है, बट इसकी जो वॉल्यूम्स हैं ये डिक्रीज हो रही हैं, हाइज हाइज एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स हमारी डिक्रीज हो रही है। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन मेथड के अकॉर्डिंग आज के दिन इसके अंदर एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए और हमें पूरा यकीन है भले ही टारगेट हमें इतने बड़े ना मिले, लेकिन बहुत मुश्किल है कि प्राइस आज एक ग्रीन कैंडल फॉर्म करे। हो यही सकता है कि प्राइस अपने डे हाई को प्रोटेक्ट करते हुए आज के दिन हमें एक रेड कैंडल फॉर्म होते हुए दिखा दे मार्केट। क्यों हमने इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग की? एक ये रेजिस्टेंस एरिया है हमारा यहाँ पर। अब इस रेजिस्टेंस के पास में मार्केट ने कुछ मूवमेंट्स दिखाए हैं, जैसे कि ये रेजिस्टेंस पॉइंट बन गया यहाँ पर और ये एरिया प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, इसने कुछ रेजिस्टेंस लगाया, प्राइस हमारा सीधे अप साइड की तरफ चला गया, उसको ब्रेक कर देना। ब्रेक करने के बाद में सीधे तीन कैंडल में प्राइस हमारा ऊपर चला गया, जबकि जब नीचे गिर रहा था तो यहाँ पर देखिए कितने दिन तक मार्केट रुकी रही थी। सारा जो भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करते हैं, प्रॉफिट है और लॉस है, उसके पहले की जो रीडिंग है ये बहुत इंपैक्ट डालती है। जितनी परफेक्ट, जितनी साफ आपकी रीडिंग स्किल होंगी ना, उतना ही अच्छा ट्रेड आप एग्जीक्यूट कर पाओगे। देखो प्राइस के चलने का एक बार आप उसको एक सेंस कर पाओ कि प्राइस हमारा अप या डाउन साइड में जा रहा है, वो ठीक, वो सबको दिख रहा है, क्या उसकी चाल को आप सेंस कर पाते हो? प्राइस अगर अप में है तो वो किस तरह से अप साइड के मूवमेंट्स में गया है। अब जैसे ये हमारा एक रेजिस्टेंस एरिया है, रेजिस्टेंस कैसे है? क्योंकि यहाँ पर एक कैंडल आप मार्क करो, ज़्यादा नहीं, सिर्फ ये वाली कैंडल थर्टीन्थ ऑफ मार्च की। क्यों क्यों थर्टीन्थ ऑफ मार्च की कैंडल? क्योंकि जो स्विंग्स हमारे लगे थे, इस स्विंग को नीचे की तरफ जो तोड़ा है वो थर्टीन्थ ऑफ मार्च की कैंडल ने तोड़ा है। तो इसका लो और हाई हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमने कुछ नहीं किया, हमने सिर्फ इस कैंडल का हाई मार्क कर लिया। बफर देने के लिए थोड़ा सा हम यहाँ पर अपनी दो लाइनें रख देते हैं। अब ये बन गया मेरा एक रेजिस्टेंस पॉइंट। देखिए यहाँ पर मार्केट ने किस तरह से रिएक्ट किया है। एक मूवमेंट डाउन, वापस से देखिए अप साइड की तरफ आई मार्केट, अगेन डाउन, फिर से अप साइड की तरफ आ गई और इसने अपना स्विंग ब्रेक कर दिया, बट ये रुकी है। फिर से यहाँ देखिए मार्केट नीचे की तरफ गिरी है, बट ये वाले जो इसके सपोर्ट्स हैं इसको प्रोटेक्ट किया गया है। जो होता है ना, आप देखते हो कि lower low lower highs, higher high higher lows, actually वो ऐसे काम करते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ लाइंस बन गई, काफ़ी ज़्यादा लाइंस हो गई। इसको अगर आप स्किप करके देखो या किसी और काम में व्यस्त हो, डिस्टर्ब माइंड के साथ ये वीडियो देख रहे हो कि चलो देख लेते हैं, तो हो सकता है थोड़ा सा गड़बड़ हो जाए, क्योंकि फिर समझ में नहीं आएगा कहाँ से इतनी लाइन्स आ गई। अब जैसे थर्टीन्थ मार्च की कैंडल है, इसका हाई तो एक रेजिस्टेंस हो गया, इसके नीचे देखिए एक सेकंड रेजिस्टेंस हमको मिल रहा है। ओके, तो ये रेजिस्टेंस लाइन बन गई। वॉल्यूम्स हमारी गिरते हुए क्रम में है एंड प्राइस में नीचे की दिशा में आ रहा है। कहीं ना कहीं क्या हम ये बोल सकते हैं कि प्राइस हमारा नीचे तो आ रहा है, बट इसका जो स्ट्रेंथ है वो उतनी नहीं है। एंड यहाँ पर लास्ट में क्या होगा कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। ये जो पिन बार आपकी बनी है इसकी वॉल्यूम्स देखिए कितनी आई है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए और फिर से देखिए फिर हमारा प्राइस अप साइड की तरफ चला गया है ना। अब देखिए जैसे जैसे प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में बढ़ रहा है इसकी वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, लगातार वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। कैसे वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है का मतलब ये कि लास्ट वॉल्यूम को जो भी वॉल्यूम कैंडल हमारी ब्रेक कर देती है वो हमारी वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट कहलाती है। तो प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है। ये हम लोग क्या कर रहे हैं, वॉल्यूम और प्राइस के थ्रू क्या कर रहे हैं, एक तरह से जैसे प्राइस को हम रीड करें ना कि एक candle, second candle, fourth candle, third candle जो भी है, प्राइस में अप एंड डाउन की जो स्ट्रेंथ होती है वो कितनी है, क्या ये लॉजिकल है या प्राइस बस यूं ही हमें ट्रैप करने के लिए जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, अगेन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट और प्राइस हमारा अपसाइड में। और फिर देखिए इसके अंदर सपोर्ट्स लिए जा रहे हैं। अब ये सपोर्ट कहाँ पर, इसको समझिए कि जैसे हमने अपना प्रीवियस ये वाले जो स्विंग मार्क किया था, अब यहाँ पर जैसे थर्टीन्थ ऑफ मार्च के नीचे, थर्टीन्थ मार्च के नीचे ये वाला अपना एक रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर प्राइस ने हर्डल लिया था, एक तरह का रेजिस्टेंस बनाया था। ये देखिए ग्रीन कैंडल, अगेन फिर से देखिए ग्रीन कैंडल और वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, प्राइस नीचे की दिशा में आ गया। फिर से देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट और प्राइस ने हमारे रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया। पिन बार देखिए कितना बड़ा पिन बार ने रिजेक्शन दिखाया है, और ये रिजेक्शन यूं ही नहीं है, वॉल्यूम्स के साथ में रिजेक्ट हुआ है मार्केट। अडानी पोर्ट के अंदर भी आप देखोगे तो प्राइस ने जो लो लगाया है वो एक सिंगल स्विंग के अकॉर्डिंग एक अच्छी सी पिन बार उसने फॉर्म की और अभी तब से वो 100 से 150% का मूवमेंट दिखा चुका है।
और वहाँ पर भी आप देखोगे कि वॉल्यूम्स के बहुत अच्छे मूवमेंट्स मार्केट ने शो किए हैं। अगर हम लोग प्राइस के साथ वॉल्यूम्स के एनालिसिस को ऐड कर देते हैं तो हमारी रीडिंग्स और स्ट्रांग हो जाती हैं, बहुत अच्छी तरह से हम लोग प्राइस को रीड करके कॉन्फिडेंटली बैठ सकते हैं। वॉल्यूम्स लगा लो आप, वॉल्यूम्स में सब पता चल जाएगा आपको कहाँ पर कितनी क्या वॉल्यूम्स आई हैं, कितनी वॉल्यूम्स नहीं आई हैं, कहाँ पर प्राइस के मूवमेंट्स वॉल्यूम्स के साथ मैच कर रहे हैं, कहाँ पर, अ, डाइवर्जेंस हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी। उसको रीड करो, अपना लॉजिक लगाओ, थोड़ा सा एक्सपीरियंस ऐड करो, थोड़ी सी टेक्निक्स ऐड कर दो, काम खत्म। बाकी का बचा कुचा काम आपका रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट कर लेगा। क्लियर ना, यहाँ तक क्लियर? अब देखिए ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट्स बने थे, ये वाले रेजिस्टेंस पॉइंट, यहाँ पर ब्रेकआउट आ गया वॉल्यूम्स के साथ, रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट। अब यहाँ पर एक चीज़ देखिए, प्राइस क्या कर रहा है, एक मूवमेंट अप साइड की तरफ इसके अंदर आई थी, यहाँ पर देखिए कितनी स्पीड से प्राइस गया और फिर से वॉल्यूम्स हमारी ड्राई हो गई हैं। एक्चुअली ये एक सिम्टम होता है, सिम्टम लाइक कि आप किसी दिशा में बहुत स्पीड से भाग रहे हो, भाग रहे हो, भाग रहे हो और आपको एक टर्न लेना है, समझ रहे हैं ना कि इस जगह से आपको एक टर्न लेना है, तो आप उसी स्पीड में टर्न नहीं ले सकते जिस स्पीड में आप भाग रहे थे, आपको थोड़ा सा रुकना होगा, संभलना होगा, इसके बाद में फिर आप टर्न लेते हो। तो ये जो टर्न होता है ना, यही चीज़ें हमें ये ड्राई वॉल्यूम्स भी शो करती हैं कि प्राइस में अगर जो वॉल्यूम्स हैं ये डाई, ड्राई हो गई और प्राइस के सिम्टम्स आपको छोटे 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 फॉर्म में दिखाई पड़े, इसका मतलब कि वहाँ पर प्राइस अभी रुका हुआ है, वो तैयारी कर रहा है। या तो हो सकता है इसी सपोर्ट को ब्रेक करके मार्केट फिर नीचे की तरफ आ जाए, और नहीं तो फिर स्विंग को ब्रेक करके या रेजिस्टेंस को ब्रेक करके प्राइस सीधे अप। यहाँ तक क्लियर ना? तो प्राइस के मूवमेंट्स अप साइड की तरफ, ये रीडिंग्स हैं। देखिए हम लोग ट्रेड कब कर रहे हैं, आज के दिन ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को, और हम रीड कब कर रहे हैं, देखिए दो तीन महीने के पहले की रीडिंग कर रहे हैं। क्या रीड करने की कोशिश कर रहे हैं कि प्राइजेस की मूवमेंट्स कैसी हो रही हैं, क्या हम लोग इससे प्रिडिक्ट कर सकते हैं कुछ। इस एक छोटी सी चीज़ को समझिए, और ये एक दो वीडियो देख लेने से या एक दो चार्ट रीड कर लेने भर से नहीं हो, बहुत मेहनत लगेगी, काफ़ी प्रैक्टिस लगेगी, तब जा करके इस तरह से आप रीड कर पाओगे। ये जो बिलीव और कॉन्फिडेंट है ना, ये गेन करने में समय लगता है। हो सकता है रीडिंग आप तो थोड़े दिन के बाद से स्टार्ट कर दो, जैसे क्लास में है, अगर मान लीजिए हमने एक महीने या डेढ़ महीने आपको पढ़ाया ना, तो फिर आप रीडिंग करना स्टार्ट कर दोगे, धीरे धीरे करके रीडिंग से स्टार्ट हो जाएंगी। लेकिन उसके ऊपर फिर कॉन्फिडेंस गेन करना होगा, उसके लिए फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा, ट्रेड्स के रिजल्ट्स क्या हो रहे हैं। अगर ट्रेड्स के रिजल्ट्स आपके पॉजिटिव आ रहे हैं ना, उससे फिर होता है कि अब कॉन्फिडेंस धीरे धीरे बढ़ने लगता है। लेकिन लास्ट सेशंस में क्या हुआ है कि वॉल्यूम्स कम हुई हैं, वॉल्यूम कम हो रही है और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है। और ये एक्टिविटी कहाँ पर हो रही है, हमारे प्रीवियस रेजिस्टेंस एरिया पर, यहाँ देखिए इस जगह पर हुई है। तो हमें ये मालूम है कि एक तो ये रेजिस्टेंस पॉइंट है, है ना, ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर प्राइस हर्डल तो लेगा क्योंकि हायर टाइम फ्रेम का एरिया, इतनी जल्दी ये ब्रेक नहीं होने वाला। लेकिन एक जो चीज़ हमने देखी है कि वॉल्यूम्स भी हमारे गिर रहे हैं और प्राइस हमारे एक रेजिस्टेंस एरिया पर है। क्या हम ये मान सकते हैं एक रेजिस्टेंस पर होना प्राइस के अंदर, उसके अंदर एक रिजेक्शन शो करता है जिसकी कंफर्मेशन हमें लोअर टाइम फ्रेम पर मिल जाती है, बहुत ईजिली मिलती हैं।
फिर वॉल्यूम्स में हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा गया तो है रेजिस्टेंस तक, बट यहाँ पर वॉल्यूम्स कम हुई है। इसका मतलब कि बायर्स के अटेंशन से ये स्टॉक थोड़ा सा दूर है। एक दिन पहले जितनी वॉल्यूम आई थी अगले दिन उससे कम वॉल्यूम आई, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ है। हो सकता है कि यहाँ पर सेलर्स एक्टिव होना चाहते हो या बायर्स उतना एक्टिव ना रहना चाहते हो क्योंकि ये प्राइस बायर्स का नहीं है। ब्रेकआउट होने के बाद में हो सकता है यहाँ पर और ज़्यादा बायर्स हैं। तो अभी की जो सिम्टम्स हमें लग रहे हैं कि प्राइस डाउन से अप साइड की तरफ तो स्ट्रांग है, लेकिन क्योंकि अपने ये एक रेजिस्टेंस के पास में ये इसका एक लाइफ टाइम हाई एरिया है। समझ में आ रहा है ना लास्ट में लोग कहाँ पर पहुंचे। प्राइस अपने एक रेजिस्टेंस के पास में है, ये इसका रेजिस्टेंस है, ये इसका लाइफ टाइम हाई है। वॉल्यूम्स ने शो कर दिया ना, वॉल्यूम्स कम हुई और प्राइस रेजिस्टेंस पर है। अब क्या कर सकता है, हो सकता है कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर जाए। इस वजह से परसिस्टेंट के अंदर हमने आज के दिन शॉर्ट सेलिंग की। अब वापस से चलेंगे हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर, है ना, और लोअर टाइम फ्रेम पर देखेंगे। अभी थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम तो हमने आपको दिखाया था कि प्राइस ने अपना सपोर्ट ब्रेक किया था, प्राइस ने अपना एक जो स्विंग है वो ब्रेक किया। हाई वॉल्यूम के साथ प्राइस ने अपने लाइफ टाइम हाई के पास की जो कैंडल है उसको रिजेक्ट किया, सीधे नीचे की तरफ आ गया और प्राइस ने अपने फिर स्विंग्स को ब्रेक करना स्टार्ट कर दिया। दैट्स वाई यहाँ पर हमने अपनी शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन ली। स्टॉप लॉस हमने आपको बता ही दिया है, स्टॉप लॉस लगा हुआ है 5063 पर एंड जो टारगेट प्राइस है इसका 4921 हमारा टारगेटेड एरिया है। ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ट्रेड बुक के ऑर्डर बुक, ऑर्डर बुक में 130 क्वांटिटीज हमारी 5038 पर लगी हुई हैं। 5038, 5038, 5038 और ये एग्जीक्यूशंस हमारे हुए थे 10 बजे के बाद हुए थे शायद, हाँ दस बजकर दो मिनट के आसपास हुए थे और फिर पाँच दस मिनट के बाद हमने फिर अपने स्टॉप लॉस के ऊपर लगा दिया। इस वक्त का जो अपनी पोजीशन चल रही है 3500 का अराउंड हम प्रॉफिट में बने हुए हैं। प्राइस रुका हुआ है, अब ब्रेकआउट हो तो इसके अंदर एक मूवमेंट हमें देखने को मिले, क्योंकि ये जो बड़ी वाली कैंडल आप देख रहे हो ना 915 की, इसके नीचे फिर मार्केट जाएगी तो अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। प्राइस एक्शंस के ऐसे स्ट्रक्चर्स आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे जिसको कि आप लाइव मार्केट में देखोगे और उसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करोगे। ये स्ट्रक्चर्स तो सबसे पहले किस तरह से हमें हेल्प करेंगे इस चीज़ को समझिए, क्योंकि जो चीज़ हो चुकी है उसके ऊपर हमें प्रेडिक्शन लगा करके कुछ ना मिलना है ना उससे कुछ फ़ायदा होता है। जो चीज़ नहीं हुई है उसके ऊपर हम प्रेडिक्शन लगा कर अपनी स्टडी या फिर अपने नॉलेज के अकॉर्डिंग कुछ उससे रिजल्ट गेन कर सकते हैं, कुछ रिजल्ट्स निकाल सकते हैं। एक जस्ट एग्जांपल आप लीजिए कि एक हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट है एंड प्राइस का ये मूवमेंट है, acceleration, again price down side की तरफ चला गया और ये गिर गया है, इसने ऐसा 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 कुछ मूवमेंट दिखा दी और प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया, तो ये बन गया। इसको ये कहते हैं एक्सीलरेशन कहते हैं, इसको डिसेलरेशन कहते हैं। ये रेजिस्टेंस है, प्राइस ब्रेकआउट किया, ये रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस का रिट्रेस हुआ, प्राइस हमारा ऊपर चला गया, ये तो कहानी बन गई। इससे फायदा क्या हुआ हमको? अभी जो चीज़ हम बताएंगे ना, देखो जो चीज़ें नहीं हुई हैं उसको हम लोग कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं, एक एक करके शुरू करेंगे। अब देखिए ये एक तरह का हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट है। Resistance in the sense price आपका एक जगह से दो या तीन बार रिजेक्ट हुआ है। इस रिजेक्शन के बाद में हमारे पास जो पॉइंट ऑफ एक्शन होता है वो ये वाला होता है। आप इसको रेजिस्टेंस बोलो, आप इसको हायर टाइम फ्रेम के अपने प्री डिफाइंड एरियाज बोलो, कुछ भी। ये हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन है जहां से एक्शन हमें इसी जगह से लेना है, अदरवाइज इधर उधर से कहीं से भी हम नहीं लेंगे। प्राइस जैसे ही अप साइड पर मूवमेंट करते हुए गया, यहाँ पर देखो कुछ चीज़ें बनती हैं। इतने से फॉर्मेशन में, इतनी सी लाइन में करीब तीन से चार स्ट्रक्चर्स फॉर्म होते हैं। तीन मेजर स्ट्रक्चर्स हैं। जैसे प्राइस किसी भी रेजिस्टेंस को यूं ही ब्रेक नहीं कर देगा कि बस गया और इसने इस तरह से करके ब्रेकआउट कर दिया। ऐसे में क्या होता है कि प्राइस को एक वी शेप फॉर्म करना होता है, प्राइस नीचे आएगा, इसको आगे चल करके देखेंगे अभी। जैसे जैसे प्राइस हमारा अप साइड की तरफ भागता है यहाँ से, अभी इसमें हमें चाहिए होता है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट हुए नहीं है, उसका प्रिडिक्शन हम लोग कैसे लगा कि प्राइस आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट पर है। यहाँ पर किस किस तरह की, किस टाइप की एक्टिविटी होती है जिसको कि हम लोग एनालाइज कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं कि प्राइस यहाँ पर जाकर के हो सकता है थोड़ी देर रुके, हर्डल, ये एक तरह का स्टॉपेज होता है। एंड इसके बाद में प्राइस आपका ब्रेकआउट अगर अप साइड की तरफ दिखाता है, क्योंकि एक रेजिस्टेंस के पास से प्राइस ने हर्डल्स लिए, एक दो, ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं, तीन, प्राइस एक जगह पर प-, पहुंच चुका है, ये भी हमने देख लिया, प्राइस एक रेजिस्टेंस पर है, ये भी हमने देख लिया। अब यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जब बारी आती है तो स्ट्रक्चर्स ठीक है, हमें मालूम है कि, अ, ये अगर रेजिस्टेंस पॉइंट है तो प्राइस ऐसे होगा, ये रिटेस्ट होगा, प्राइस ऊपर निकल जाएगा, ये तो हो गया। ये वाले जो रिट्रेसमेंट है, ब्रेकआउट, ये हम नहीं देख रहे, इसको किस तरह से हम लोग प्रिडिक्ट करेंगे, कैसे काम करेंगे लाइव मार्केट में, क्योंकि जब आप काम करने आओगे ना तो मेन मुश्किलें स्टार्ट होती हैं। मुश्किल इन द सेंस कि वहाँ से फिर आपको ये देखना पड़ता है कि मूवमेंट्स किस तरह की फ्यूचर में हो सकते हैं। अब ये एक रेजिस्टेंस है, अगेन रेजिस्टेंस, अगेन रेजिस्टेंस। अब यहाँ पर किस तरह के प्राइस एक्शंस बनते हैं, मे भी हो सकता है कि प्राइस आपका ऐसे ही अपने रेजिस्टेंस पर जाकर के थोड़ा सा हर्डल ले के बाद में प्राइस अगर ब्रेकआउट करता है ना, वॉल्यूम के साथ अगर प्राइस ब्रेकआउट करेगा तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि वो ब्रेकआउट आपका सर्वाइव कर जाएगा, वो सक्सेसफुल ब्रेकआउट होगा। एक सबसे पहला स्ट्रक्चर है ये। फिर से इसको देखिए, ये जितनी ड्राइंग है ना हम उसको चलिए रिमूव कर देते हैं। एक ब्रेकआउट सक्सेसफुल होने वाला उसके सिम्टम्स होंगे कि यहाँ से प्राइस थोड़ा सा हर्डल लेगा। ऐसा नहीं कि प्राइस अप साइड की तरफ गया और डायरेक्ट गिर गया, जाने दो, गिर रहा है उसको गिर जाने दो, हर्डल लिए इसने। अब इन हर्डल्स के पास में जैसे ही जैसे ही प्राइस ब्रेकआउट मारेगा, हम लोग यहाँ से अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं और फिर जो मूवमेंट्स होते हैं ये हम लोग अप साइड की तरफ के प्रेडिक्ट करते हैं। वो 0.75% के भी हो सकते हैं, आपके 1% के भी हो। तो ये एक हर्डल होता है कि प्राइस एक ब्रेकआउट देने से पहले थोड़ा सा सस्टेन करेगा, रुकेगा आपकी रेंज के नीचे। ये जो रेंज बन रही है ना, जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस के नीचे ये होल्ड करता है एंड देन ये आपको ब्रेकआउट देगा। जब भी ऐसा हो तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि इतना हर्डल लेने के बाद में अगर कोई प्राइस आपका ब्रेकआउट कर रहा है तो बहुत आराम से यहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, उसको आगे को एंजॉय करो।
स्टॉप लॉस लगाओ, टारगेट्स जितना भी आपको रखना आप टारगेट लगाओ और देखो कि मार्केट कहाँ तक लेकर के जा रही है। इसका सबसे पहले तो एग्जांपल देखो आप। अब ये देखिए वेदांता का चार्ट है। वेदांता का चार्ट कितनी अच्छी तरह से अपने रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट कर रहा है। ब्रेकआउट करने के बाद में प्राइस देखिए कितनी अच्छी तरह से नीचे की तरफ गिर गया। अगेन प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ आ रहा है। हमें वेट करना होगा कि प्राइस हमारे रेजिस्टेंस पॉइंट्स को आकर के हर्डल में कन्वर्ट करे। ब्रेकआउट्स अगर हमें ट्रेड करने हैं तो हम क्या देख रहे हैं कि अगर ब्रेकआउट्स होंगे ना तो प्राइस ब्रेकआउट करने से पहले मे भी चांस है यहाँ पर कुछ हर्डल्स ले, और जैसे ही ब्रेकआउट होगा अपसाइड की तरफ तब हम लोग अपनी ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। अगर ऐसा होता है तो ये एक तरह का कंफर्मेशन होगा कि जो हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले देखते हैं कि देखिए प्राइस ने आपके लेवल पर किस तरह के मूवमेंट्स दिखाए हैं। वॉल्यूम्स को भी आप ऑन कर लो, वॉल्यूम देखिए क्या किया है, अपने रेजिस्टेंस के पास में है एंड रेजिस्टेंस पर पहुंचने से पहले पहले देखिए इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और प्राइस आपका एक रेजिस्टेंस एरिया पर ट्रेड कर रहा है यहाँ पर, है ना। ये इसका हाई टाइम फ्रेम का लेवल है। अब यहाँ पर मार्केट रुकी हुई है, लोज हाइस यहाँ देखिए हर्डल लिए जा रहे हैं। अब अगेन देखिए जैसे ही प्राइस हमारा ब्रेकआउट करता है, अभी हमने क्या कहा, वॉल्यूम्स के साथ वॉल्यूम्स कंटिन्यूसली डाउन हो रहे थे, एक वॉल्यूम स्पाइक आई, प्राइस ने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, 915 गया, रिट्रेसमेंट, प्राइस अपसाइड की तरफ, और अभी भी आई थिंक कि वेदांता आपका अपसाइड में ही ट्रेड कर रहा है। ये देखिए ये कुछ तरीके होते हैं कि जिससे हम लोग किसी भी ट्रेड के अंदर होने वाली एक्टिविटी को पहले पहचान सकते हैं। अब इसी में देखिए एक दूसरी चीज़ हम आपको दिखाते हैं, रेजिस्टेंस एरिया। यहाँ पर क्या होगा कि प्राइस के रिट्रेसमेंट्स एक एक्सेलरेशन के साथ अपसाइड की तरफ, अगेन प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिरा, फिर से ये मान के चलिए आपका रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस फिर से नीचे की तरफ गिरा। इस कंडीशन में क्या होता है कि प्राइस यहाँ पर हर्डल्स नहीं लेता है। ये क्या करेगा कि आपके रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देगा। अभी जो चीज़ हमने बताई थी ना कि प्राइस आपके रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देगा। ब्रेकआउट करने के बाद में जब प्राइस आपका रिट्रेस होता है तो यहाँ पर ये एक तरह का स्टॉपेज लेता है, यहाँ पर रुकती है। समझ पा रहे ना, ये स्ट्रक्चर्स इतने ईजिली आपको दिखने को मिलेंगे मार्केट में। अगर आप इसको देखना स्टार्ट कर दोगे तो आपको लगेगा कि हर स्टॉक जो चल रहा है वो कहीं ना कहीं इसी तरह से चल रहा है। आप जब इन प्राइस स्ट्रक्चर्स को देखोगे ना तो ये बहुत ईजिली आपको मिलेंगे। ऐसा नहीं कि बहुत आपको मेहनत इसके ऊपर करनी पड़ेगी, लेकिन हाँ ये है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस की डिमांड रहेगी। रेजिस्टेंस मार्क करना पड़ेगा, एरिया डिफाइन करना पड़ेगा, प्राइस हर्डल्स लेंगे। अब यहाँ से क्या होगा, हमें एक व्यू क्लियर रखना है कि जिस भी स्टॉक को आप देख रहे हो कि उसका डायरेक्शन क्या है, क्या हमें इसे अप साइड की तरफ ब्रेक करना है, अप साइड की तरफ ट्रेड करना है। अगर प्राइस आपका रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है फिर आप इसको आउटसाइड में ट्रेड कर दोगे, ब्रेक आउट ट्रेड कर दोगे। ब्रेकआउट हुआ, प्राइस ने हर्डल्स लेने स्टार्ट कर दिया, मतलब अपने सपोर्ट पर ये सपोर्ट ले रहा है। और जैसे ही इस रेंज को अप साइड की तरफ मार्केट तोड़ेगी, हम लोग यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। अब ये डेल्टा कॉप का चार्ट है। डेल्टा कॉप का ये वो एरिया हमने मार्क कर रखा है कि जो रेजिस्टेंस है और जो एक्टिविटी मार्केट में हो चुकी है पहले से। अब हमें इसे रीड करना है क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि प्राइस अभी पूरी तरह से हमारा साइडवे जोन में है, हाइस एंड लोस के अंदर ये रुका हुआ है, फंसा हुआ है। हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है अपनी रेंजेस के बाहर।
हम क्या देख रहे हैं, अब ब्रेकआउट्स के सिम्टम्स किस तरह के होंगे। हमें आउटसाइड की तरफ ट्रेड करना है तो देखिए यहाँ पर मार्केट ने पिछले एग्जाम्पल की तरह हर्डल्स नहीं लिए, जैसे कि यहाँ पर जाकर के प्राइस रुक जाए, नहीं, इसने बिल्कुल भी सस्टेनेबिलिटी नहीं दिखाई और डायरेक्ट ब्रेकआउट कर दिया अपसाइड की तरफ। हम लोग ट्रेड नहीं कर देंगे, इसी चीज़ को देखना होगा। ये प्राइस के जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं ना, यहाँ पर हम लोगों की हेल्प करते हैं और हम लोग अक्सर इसको गलत एज्यूम कर लेते हैं कि ब्रेकआउट हो गया चलो ट्रेड कर दो। नहीं, स्ट्रक्चर्स जितने भी ब्रेकआउट करेंगे उनके कुछ अपने फिक्स्ड सिम्टम्स होते हैं, उनमें से ये एक रेजिस्टेंस के बाहर हमें स्टॉक को ट्रेड करना है, ब्रेकआउट होने दो। अगर उसने ब्रेकआउट करने से पहले स्टॉपेज नहीं लिया है, मतलब कि यहाँ पर क्वान्टिटीज फिल नहीं की हैं, तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि फिर प्राइस का जो मूवमेंट है वो ठहरेगा भी, ठहराव में होगा। हम लोग जल्दबाजी में ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो हो सकता है या तो हमें महंगा प्राइस मिले या तो फिर हमको लॉस हो जाए, तगड़ा लॉस हो जाए। वेट करो, प्राइस को आने दो, अपने लेवल आने दो। ये बेसिक चीज़ें होती हैं। ये देख रहे हैं ना कि प्राइस ने ब्रेकआउट किया, वापस से आपके एरिया पर आया। अब यहाँ पर देखिए इसने ब्रेकआउट करने के बाद अब यहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। कैसे? सिंपली, जो कि नॉर्मल चीज़ है कि आप लोग यहाँ से या तो कोई ट्रेंड लाइन एग्जीक्यूट कर लो, ट्रेंड लाइन के थ्रू रीडिंग कर लो, या तो फिर अगर हॉरिजॉन्टल लाइंस के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करना अगर आपको आता है तो इससे तो बेहतर कुछ है ही नहीं। जैसे ही आप देखोगे कि प्राइस के ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, एंट्रीज के कंफर्मेशंस आपको मिल रहे हैं आपके लेवल के ऊपर, आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। बहुत हद तक चांस है फिर आपको अच्छा मूवमेंट देखने को मिल जाए। हम एक क्या चीज़ समझाना चाह रहे हैं आपको कि जनरली जो ट्रेडिशन चल रहा है ना, लॉस करने का ट्रेडिशन की हम बात कर रहे हैं, ब्रेकआउट हुआ ट्रेड कर दो, ऐसा नहीं हो, जाने दो ना। कई बार ऐसा होगा कि प्राइस में ये आपका एरिया है, प्राइस ब्रेकआउट करे और वो ना तो रिट्रेस करे ना ही हर्डल, वो कुछ नहीं करेगा, वो सीधे ऊपर की तरफ निकल जाएगा। ये हुआ सीधे ऊपर निकल, वो हमारे मतलब का है ही नहीं एक्चुअली, वो नहीं था। हम लोग यहाँ पर अगर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे ना तो फिर लॉस ही होगा, या नहीं करना होता, उसको जाने दो, सेक्रीफाइस कर दो वो वाला ट्रेड। दो तो ये स्ट्रक्चर हो गया। अब आते हैं हम लोग अपने थर्ड स्ट्रक्चर पर। इसमें क्या होता है कि सिंपली आप लोगों ने देखा होगा ट्रेंड लाइन के थ्रू काफ़ी लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। अच्छा, इन ट्रेंड लाइन को और कितना मजबूत हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी हद तक बहुत स्ट्रॉन्ग टेक्निक्स होती हैं, बशर्ते कि आप इसका यूज़ सही जगह, सही समय पर और सही तरीके से करो। कोई भी स्टॉक अगर आपका अप ट्रेंड में है, ऐसे जा रहा है, तो प्राइस ने रेंज तोड़ी, सीधे हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देते, ये नहीं होता है। वरना प्राइस ऊपर गया, ये ट्रेंड लाइन है, मार्केट चल जाने के बाद में फिर हम लोग कितनी अच्छी तरह से ड्रॉ करते हैं। देखिए ऊपर गई मार्केट, ऊपर चली गई, ऊपर चली गई और नीचे गिर गई। देखा, यहाँ पर आप लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, यहाँ स्टॉप लॉस लगाना था, यहाँ टारगेट बुक। ये इस तरह की कहानियाँ सुनने में बड़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन जब ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाते हो आप लाइव मार्केट में तो फिर समझ में आता है कि यार जैसा हमने बैक टेस्ट किया था, जैसा डेड चार्ट्स के ऊपर प्रैक्टिस की थी, एक्चुअली लाइव मार्केट में तो ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। आप देखो जैसा हमने आज का अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, परसिस्टेंट है, दस हज़ार चार सौ का कुछ का प्रॉफिट चल रहा है। परसिस्टेंट में हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर आए। अब हमें मालूम है ना कि डेली टाइम फ्रेम पर ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, मूवमेंट्स एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग एरिया है ये। अब यहाँ पर फाइव मिनट पे क्या हो रहा है, क्योंकि जो रीडिंग्स हमने की है वो डेली और फाइव मिनट दोनों पर की है। अब हायर टाइम फ्रेम पर ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के पास में है और वैसे आप परसिस्टेंट को देखोगे तो प्राइस क्या कर रहा है, एक कितना अच्छा अप ट्रेंड हमें दिखा रहा है। ये देखिए, है ना, प्राइस कितनी अच्छी तरह से हमें अप ट्रेंड दिखा रहा है। कौन होगा यहाँ पर जो बाई नहीं कर लेगा, वो तो बाई ही करेगा ना। ट्रेंड लाइन के थ्रू जो ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है वो ट्रेडर क्या कोशिश करेगा कि प्राइस का जैसे ही ये ट्रेंड ब्रेक होता है, जैसे ही ये ट्रेंड चेंज होगा वैसे ही हम लोग ट्रेड मार देंगे। सिंपली सिर्फ ट्रेंड लाइन को देख करके अगर आप ट्रेड मारोगे ना तो बहुत बार आप फेल हो जाओगे, बहुत बार आप फेल हो जाओगे। देखिए ये है ना, अब ये मार्केट चल चुकी है तो हमें दिख रहा है, फिर आप ऐसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ नहीं करोगे क्योंकि ये सक्सेसफुल है। लेकिन अगर लाइव मार्केट में नहीं होती, ये मूवमेंट नहीं हुआ होता, तो I am sure कि फिर आपकी जो ट्रेंड लाइन होती वो कुछ इस तरह से ड्रॉ होती है ना, ऐसे ड्रॉ करते हैं। प्राइस ने जैसे ब्रेकआउट दिखाया नीचे की तरफ आप ट्रेड मार देते, ट्रेड पड़ जाता। इस एक चीज़ से हम आपको क्या बताना चाह रहे हैं, हायर टाइम फ्रेम का resistance point lower time frame की कैंडल्स के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग हर्डल यानी कि सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस का काम करता है। अगर हम लोग ट्रेंड लाइन को अपने हायर टाइम फ्रेम के पॉइंट से मैच कर दें तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग सेटअप हम लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे कि परसिस्टेंट में था, हमने रेजिस्टेंस एरिया ये अपना ड्रॉ किया एंड इसके बाद में प्राइस का जो ट्रेंड था ये अपसाइड में था। ये ट्रेंड लाइन की जो टेक्निक हम आपको बता रहे हैं, सिर्फ हमने यही यूज़ नहीं की, हमने अपनी वॉल्यूम्स की, प्राइस की एनालिसिस, डेली टाइम फ्रेम पर रीडिंग एंड लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग, उसका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करते हुए परसिस्टेंट को ट्रेड किया था। बट इसी में हमने एक चीज़ देखी कि हमारी ट्रेंड लाइन भी बन रही है जो प्राइस पिछले कई दिनों से लगातार फॉलो करता चला रहा है, लगातार फॉलो करता चला रहा है और अब जाकर के प्राइस अपने एक रेजिस्टेंस पर पहुंचा है। यहाँ से टच होकर के मार्केट ने कितना बड़ा मूवमेंट दिखा था डाउन साइड की तरफ, again up side, again up side, again up side, again up side. अब हमें यहाँ ये देखना होगा कि मेरी कौन सी ट्रेंड लाइन हमारे हायर टाइम फ्रेम के स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया तक जा रही है। जैसे ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस से टच होकर के मार्केट हमारी नीचे की तरफ की मूवमेंट दिखाती है ना, हम तब अपना कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं बड़े रिस्क। बड़ा ये शायद गलत है, बड़ा या छोटा रिस्क नहीं, रिस्क हम उतना ही लेंगे, पर ट्रेड का हमारा रिस्क फिक्स होगा। तो जितना हमारा पॉकेट अलाउ करती है मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग रिस्क हम उतना ही लेंगे। हाँ, ये कह सकते हैं कि हम फुल ऑफ कॉन्फिडेंस यहाँ पर अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जैसे ही एक रेजिस्टेंस एरिया बना हमको, ये तो हायर टाइम फ्रेम का था, एंड यहाँ पर क्या हुआ कि प्राइस ने एक सपोर्ट्स फॉर्म कर दिया। सपोर्ट इन द सेंस कि जो ट्रेंड लाइन थी उसको नीचे की तरफ तोड़ दिया, नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन के भी नीचे मार्केट जा रही है और हायर टाइम फ्रेम का जो रेजिस्टेंस पॉइंट है इसके भी नीचे मार्केट ने हमें एक एंट्रीज के कंफर्मेशन दिए। दैट्स वाई यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। अब यहाँ पर जब आप देखोगे परसिस्टेंट में तो एक ट्रेंड मार्केट एक ट्रेंड में, ये कल की मूवमेंट्स हैं। डेली टाइम फ्रेम के रेजिस्टेंस से मार्केट हमारी टकराई इस जगह पर, मूवमेंट्स हुए, प्राइस सीधे हमारा नीचे की तरफ गिर गया, यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट। और अभी भी जो इसका टारगेट हमारा 4921.45, ये हमारा टारगेट है। ट्रेंड लाइन को आप यूज़ करो तो वहाँ पर देख लो कि हाई टाइम फ्रेम पर कोई हमारा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस या सपोर्ट पॉइंट तो नहीं है। अगर ऐसा है तो फिर हो सकता है इसी का बेनिफिट भी ले सकते हो और यहीं पर आपका स्टॉप लॉस भी जा सकता है। पता है कैसे? अब यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन है जो भी हमने ड्रॉ की थी, ठीक है। अब इस ट्रेंड लाइन के थ्रू आप क्या करो कि बाई कर दो, यहाँ से मार्केट ऊपर तो जा ही रही है तो ठीक है हम लोग बाई कर देंगे। जैसे ही आप बाई करोगे तो आपने नहीं देखा था कि हायर टाइम फ्रेम पर यहाँ कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट भी है, प्राइस आपको थोड़ी देर तो प्रॉफिट दिखाएगा, बाद में फिर ये समझ लो कि हमने आपका स्टॉप लॉस ले लिया, पूरा स्टॉप लॉस आपका खा लिया। तो जब स्टॉप लॉस से बचना हो तो भी ये चीज़ें काम करती हैं और एक सही ट्रेड, एक सही ट्रैप से बचना हो ना तो भी ये टेक्निक्स काम करती हैं। अभी हमने बोला ना कि सही समय सही जगह पर एक सही टेक्निक का यूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रेंड लाइन को देखते हुए हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, प्राइस अप साइड की तरफ गया और ये हमारा हायर टाइम फ्रेम की एक इंपॉर्टेंट लाइन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे प्राइस वहाँ पर गया, हमने तो यहाँ से बाई कर लिया था ना, फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ। इस तरह से तीन काम हैं जो कि हम लोग कर सकते हैं। आप चाहो तो इसकी लिस्ट बनाओ कि एक सही ट्रेड जब हमें एग्जीक्यूट करना होता है तो ट्रेंड्स एंड हॉरिजॉन्टल लाइंस, इन जब दोनों को हम मर्ज कर देते हैं तो एक स्ट्रॉन्ग सेटअप हमको मिलता है। दूसरी चीज़, एक सही दिशा में ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए भी हम इस सेटअप का यूज़ करते हैं और स्टॉप लॉस हिट ना हो इसको भी कंफर्म करने के। अब आते हैं फोर्थ सेटअप के ऊपर। अब इस स्ट्रक्चर को गौर से देखिए, सिर्फ यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइन नहीं दिखाई पड़ेगी। मार्केट ने गिरते गिरते में यहाँ से कुछ लोअर लोज और लोअर हाइज फॉर्म किए। हमें नहीं लग रहा है कि आप लोगों में से किसी को भी हमें अब इन lower lows and lower highs की पावर्स को समझाने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत अच्छा एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना करके देते हैं। क्या हम लोग अपने इन रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट का यूज़ अपने ट्रेंड्स के अगेंस्ट में कर सकते हैं कि प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा है ऐसे, और अब हम क्या इसकी दिशा जब चेंज हो रही है पलटने से पहले क्या हम इसे ट्रेड कर सकते हैं? इसको देखिए, प्राइस में जैसे ही ब्रेकआउट्स आपको दिख रहे हैं, हम लोग सिंपल ब्रेकआउट के तुरंत बाद ट्रेड नहीं कर देंगे, क्योंकि इसमें फिर गेम हो जाता है, ट्रैपिंग हो जाती है हम लोगों के साथ में। ट्रेंड लाइन इसीलिए अक्सर फेल होती हैं। हम कभी भी ट्रेंड लाइन के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करते हुए आपको नहीं दिखाई पड़ेंगे, सिर्फ ट्रेंड लाइन। कई सारे एलिमेंट्स हम उसमें लेकर के चलते हैं अपने, जैसे कि हमारा फिक्स्ड है कि हायर टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम्स के साथ रीडिंग तो मस्ट है, मस्ट। ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं, एडिशनल होती हैं, हाँ कंफर्मेशंस के लिए हम इनका यूज़ कर लेते हैं। अब जैसे आप ट्रेंड लाइन को लेकर के चलो तो इसके अंदर एक चीज़ और ऐड करो, हमेशा कंफर्मेशंस के तौर पर अपने एक एनालिसिस ऐड करो अपनी टेक्निक्स के अंदर। जैसे कि ब्रेकआउट होगा, चलो ठीक है वो हम देख रहे हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि प्राइजेस के कुछ ये सपोर्ट्स बन रहे हैं, है ना, ये कुछ सपोर्ट्स फॉर्म हो रहे हैं। जब प्राइस अपने ट्रेंड्स को ब्रेक करे तो हम ये देख सकते हैं कि क्या प्राइस ने हमारे किसी सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है या नहीं, क्योंकि जैसे ही ट्रेंड लाइन के ऊपर आपका प्राइस निकले हमें ट्रेड नहीं कर देना है। ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक हो रहा है और हमारा जो पॉइंट है, जो रेजिस्टेंस का एरिया है, वो भी ब्रेक हो रहा है। तो जैसे ही प्राइस अप साइड की तरफ निकलेगा, हम लोग यहाँ से डबल कंफर्मेशन के साथ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं।
आई होप कि समझ में आया होगा। ये बाई साइड का इसका जस्ट आप वाइस वर्सा कर दो, फिर वो सेल साइड का बन जाता है। ट्रेंड लाइन तुरंत टूटे नहीं, ऐसे मार्केट नीचे की तरफ आ रही है, टूट रही है नहीं, जाने दो उसको, जहाँ जाने जा रही है जाने दो। हम देख रहे हैं कि प्राइस के अंदर कुछ सपोर्ट्स भी लग रहे हैं। जब ये सपोर्ट भी मार्केट अप साइड की तरफ ब्रेक करके हमें एंट्रीज के कंफर्मेशंस देती है ना, तब हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। और ये सब हम लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो हमारा ट्रेडिंग का सेटअप है ये मजबूत हो। अभी के प्रॉफिट्स क्या चल रहे हैं, तीन बज चुका है, तीन बजकर पाँच मिनट पर ये कैंडल हमारी कंप्लीट हो जाएगी, करीब एक मिनट बचा हुआ है। और अब यहाँ से हम लोगों को प्रॉफिट बुक करना शायद स्टार्ट कर देना चाहिए। दस हज़ार नौ सौ का प्रॉफिट चल रहा है। चलिए अभी एक दो कैंडल्स इसके और बन सकते हैं और इससे पहले जो चीज़ें भी हमने बताई इसका एग्जांपल ले लें। अब देखिए कैसे यहाँ पर स्विंग्स लगे हैं, लोज अगेन हाई, फिर से लोज, यहाँ पर ब्रेकआउट फेल हुआ, प्राइस देखिए कितना अंदर तक गिर गया, अगेन हाई लोज, फिर से देखिए लो, अगेन लो, प्राइस एक ट्रेंड में नीचे की तरफ गिरा। प्राइस ने जैसे ही ये कैंडल में ब्रेकआउट दिखाया, क्योंकि हम इतना कॉन्फिडेंट है ना इसके ऊपर कि प्राइस कितनी बार नीचे की तरफ गिरा है, जैसे अप साइड की तरफ जाएगा वो आप ट्रेड इसके अंदर एग्जीक्यूट कर दोगे। मैक्सिमम ट्रेडर्स इसके अंदर होंगे कि जो ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। ये चीज़ अगर आपको दिख रही है तो ये चीज़ ही सबको दिख रही है। एक सही कहावत अपने मार्केट के अंदर है कि आप भी वही चीज़ देख रहे हो जो सभी लोग देख रहे हैं, मतलब कि आप कुछ गलत देख रहे हो, कुछ ना कुछ तो गलत देख रहे हो। अब यहाँ पर सभी लोग देखेंगे प्राइस अपना एक lower low lower highs lower low lower highs form करते हुए आ रहा है और प्राइस ट्रेंड में है, ब्रेकआउट करेगा, आप तुरंत ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर दोगे, रुको ठहरो, यहाँ पर कंफर्मेशन लो अपनी कि प्राइस आपका ट्रेंड्स को ब्रेक करने से पहले क्या यहाँ पर किसी तरह का कोई सपोर्ट बना रहा है। अगर ऐसा हो रहा है कि यहाँ पर आपके सपोर्ट्स बन रहे हैं, सपोर्ट्स फॉर्म हो रहे हैं कि देखिए सिर्फ ट्रेंड लाइन से ही काम नहीं हुआ है, यहाँ पर सपोर्ट ट्रेंड लाइन तो ब्रेक हुई ही है, ये ये प्राइस नीचे, अब देखिए सेम सपोर्ट आपका रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हुआ। अभी हमने क्या बताया कि ब्रेकआउट से पहले प्राइस आपका हर्डल ले रहा है, दोनों चीज़ें मिल गई, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। अब आप देखोगे कि जो आपका सक्सेस रेशियो है ना ये इंक्रीज होगा, ये बढ़ेगा। इस तरह से एनालिसिस करने में कंफर्मेशंस लो, सपोर्ट्स फॉर्म करो तो सपोर्ट्स की कंफर्मेशंस लो, ट्रेंड लाइन फॉर्म करो तो ब्रेकआउट की कंफर्मेशंस लो। प्राइस में जैसे ही एक कैंडल बाहर गए आपने ट्रेड मार दिया, ट्रेंड लाइन के थ्रू तो अक्सर यही होता है, इसको तो शापित है ये। <laughs> आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो, एक बार में सही ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो गई तो मतलब आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो। हमसे तो नहीं हो पाई, हमें कंफर्मेशंस लेने पड़ते हैं। अब एक काम करते हैं ना, यहाँ से हम लोग बाहर निकलते हैं क्योंकि अभी टाइम बहुत हो चुका है। स्टॉप लॉस कैंसिल किया था, पेंडिंग पड़ा हुआ है, इसको कैंसिल कर देते हैं। स्टॉप लॉस कैंसिल है, मज़ा नहीं आ रहा। अब ये हमको लग रहा है कि साइड भी हो जाएगा। ग्यारह हज़ार एक सौ लीजिए, ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस रुपये पर हमें एग्जिट में ब्रोकर ने निकाला है बाहर, फुल्ली एग्जीक्यूटेड एक सौ तीस क्वांटिटीज निकाल <laughs> दो चार। अब देखिए एग्जिट करने के बाद में अब मूवमेंट हो रहा है। यही चीज़ पहले हो जाती, बारह तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट लेकर के हम लोग निकलते। कितना हुआ है, ग्यारह ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस रुपये। चलिए, इतना भी बुरा नहीं है, ठीक ही है, लेकिन और हमें मिल सकता था। अब एक सबसे लास्ट स्ट्रक्चर हम आपको बताएंगे जो कि ट्रेंड रिवर्सल में आपके काम आएगा। ये बाई और सेल दोनों साइड में लगता है। सपोर्ट्स प्राइस आपका lows lows and highs form कर रहा है। हम लोग सिंपली क्या करते हैं ना, यहाँ पर हमें बाइंग करनी होती है। अब देखिए मार्केट को अगर नीचे जाना है तो फिर हमारे इन लेवल्स के नीचे से ट्रेड करना होता है। यहाँ से फिर ये सपोर्ट्स को ब्रेक करे और मार्केट फिर नीचे निकल जाए सीधे, जैसा अभी हमने बताया इससे पहले, हर्डल्स ले और हर्डल्स लेकर के नीचे निकल जाए। लेकिन कुछ सिम्टम्स हैं, आप देखोगे कि अक्सर वो सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस पर ही फॉर्म होते हैं। वो सिम्टम्स एक्चुअली हैं क्या? सबसे बड़ा तो जो रिफ्लेक्शन आपको दिखाई पड़ेगा, सबसे बड़ा जो रिफ्लेक्शन आपको दिखाई पड़ेगा, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने लगेंगे, बड़े बड़े वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, और प्राइस आपका एक सपोर्ट पर। एंड इसके बाद में फिर वॉल्यूम्स कम हो जाए, लगातार वॉल्यूम्स आपकी कम हो जाएंगी, ड्राई होती रहेंगी, क्योंकि फिर ये एक हर्डल होगा। यहाँ से प्राइस को टर्न करना होता है और यहाँ से आपकी जो वॉल्यूम्स हैं ये ड्राई होने लगे। समझ में आया ना कि प्राइस आपका अप से डाउन साइड की तरफ गिर के आया। अब ये आपका एक सपोर्ट पर आ गया। सपोर्ट पर आ जाने के बाद में ये सिम्टम्स होते हैं। अब ट्रेड के लिए रेडी होना होगा कि प्राइस एक सपोर्ट पर आ गया, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई एंड इंक्रीज होने के बाद में फिर वॉल्यूम्स आपकी ड्राई होने लगती है। सिंपली हम लोगों को ये करना होता है, क्योंकि प्राइस अपने एक सपोर्ट पर है तो इसके अंदर रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट होते हैं। लेकिन अक्सर आप देखोगे इस तरह के क्राइटेरियाज में आपको बाइंग के सिम्टम्स ज़्यादा अच्छे से मिलते हैं। और जैसे ही प्राइस अपने इन रेजिस्टेंसेस को ब्रेक करता है, जैसे ही ब्रेक करता है वैसे ही हमें यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना पड़ता है। और यहाँ पर वॉल्यूम्स भी देखोगे आप कि ज़्यादा आते हैं। जैसे परसिस्टेंट में देखोगे आप कि ब्रेकआउट के वक्त उसमें कितनी ज़्यादा वॉल्यूम्स आ गई थी, जिसको देखते हुए हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। प्राइस एक सपोर्ट पर है, सपोर्ट पर होने के बाद में इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं। प्राइस थोड़ी देर आपको हर्डल लेता है और यहाँ पर वॉल्यूम्स ड्राई होते हैं, मतलब वॉल्यूम्स की स्पीड कम हो जाती है। अब यहाँ पर ट्रेंड रिवर्सल्स, अक्सर जहाँ से भी देखोगे आपके प्राइस में रिवर्सल्स हो रहे हैं वहाँ पर अक्सर आप रिवर्सल्स होते हुए देखोगे कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होता है और फिर हम लोग अपने स्टॉप लॉसेस को उनके जस्ट नीचे स्विंग्स पर लगा देते हैं। और सेम चीज़ हम लोगों को करनी होती है शॉर्ट सेलिंग में कि प्राइस अप में आता है अपने रेजिस्टेंस को तोड़ते हुए और किसी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस से टकराता है, और जैसे यहाँ पर आएगा हम लोगों को क्या करना होगा कि यहाँ पर वॉल्यूम्स बढ़ने लगेंगी और इसके बाद में फिर जब प्राइस हमारा साइड में होता है तो फिर वॉल्यूम्स हमें ड्राई होते हुए दिखाई पड़ते। ब्रेकआउट के बाद में फिर ट्रेड। ड्राइंग्स काफ़ी ज़्यादा कंजस्टेड हो गई हैं, सो यहाँ पर इसको हम रिमूव कर देते हैं और चार्ट पर चलते हैं। चार्ट पर इसको देखते हैं। यहाँ पर दो प्राइस को देखिएगा, one two seven five point two zero, one two seven three point nine zero, ये दो ही प्राइस रहेंगे हमारे। और आप ये देखिए इन्फोसिस के अंदर, और आप ये देखिए कि इस स्टॉक के अंदर वन टू सेवन फाइव और वन टू सेवन थ्री इस रेंज से किस तरह से एक ही बार प्राइस एक ही डायरेक्शन में गिरा है। जैसे कि ये इसके कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हो गए। प्राइस ने गैप डाउन दिखाया और अगेन ये साइड भी हो गया पूरी तरह से। हमें वेट करना है हमारे प्री डिफाइंड एरियाज़ का, इन लेवल्स का।
जैसे प्राइस इस जगह पर आता है, यहाँ पर क्या हुआ, हमने जो बोला था आपको कि वॉल्यूम्स देखोगे आप ड्राई होती हैं जब भी प्राइस को कोई रिवर्सल्स करना होता है। अभी जिस स्ट्रक्चर की हम बात कर रहे हैं कि आपका एक प्री डिफाइंड रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस इस जगह पर आएगा, वापस से नीचे की तरफ गिरेगा, यहाँ पर आएगा फिर से नीचे की दिशा में गिरता है, यहाँ आएगा फिर से नीचे की दिशा में गिरता है। इस जगह पर कुछ एंट्रीज के कंफर्मेशंस होते हैं, जैसे कि प्राइस आपका हर्डल लेने लगे और इन हर्डल्स को नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दे, या फिर कोई भी आप रिजेक्शन कैंडल देखो और उन रिजेक्शन कैंडल्स का ब्रेकआउट नीचे की तरफ होने लगे। वॉल्यूम से कैसे कंफर्मेशंस लेते हैं कि प्राइस आपका एक रेजिस्टेंस के पास में है और वॉल्यूम्स आपकी ड्राई हो रही हैं, मतलब कि एक साइडवेज जोन में वॉल्यूम्स पड़ी हुई हैं, कुछ ना कुछ तो होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ कि प्राइस इस जगह पर रहा साइडवे, अगेन देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, प्राइस ने इस कैंडल का लो ब्रेक किया और फिर से ये सीधे नीचे की तरफ। प्राइस सिर्फ ये गौर कीजिएगा कि 1275 और 1273 है। अब फिर से हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस वापस से मेरा इसी जगह पर, इसी जोन पर जाए, और जब तक वहाँ पर नहीं जाएगा प्राइस तब तक हम लोग कुछ नहीं करेंगे। देखिए यहाँ पर फिर से मार्केट आई एंड वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखिए, सेम जगह पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिख रहे हैं। हालांकि ये इस तरह का स्ट्रक्चर है जहाँ पर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, लेकिन प्राइस देखिए फिर से हम लोग वेट कर रहे हैं कि यहाँ पर मार्केट आए। यहाँ देखिए क्या हुआ, एक रिजेक्शन कैंडल फॉर्म हुई है, मल्टी रिजेक्शन कैंडल्स फॉर्म हुई हैं, एक दो और तीन, टोटल तीन कैंडल्स बनी है, एक दो तीन, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं, प्राइस इस जगह पर है। हम लोग क्या कर सकते हैं, और जब ये दो कैंडल्स मल्टी रिजेक्शन कैंडल्स के अंदर price action में इन दो कैंडल्स को हम लोग ट्वीजर टॉप या ट्वीजर बॉटम बोलते हैं। स्पेशली इन कैंडल्स को हम लोग ट्वीजर बॉटम बोलते हैं, जो कि बियरिश सिम्टम दिखाता है और बहुत अच्छा एक सिग्नल होता है सेल साइड का। हालांकि इन कैंडल्स का हम इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते क्योंकि हमें इनके ऊपर बिलीव नहीं है, कॉन्फिडेंस नहीं आता। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हमारे पास हमारी अपनी पर्सनल फॉर्मेशन हम उन्हीं का यूज़ करते हैं। हाँ, एक बिगनर लेवल पर आप हो या फिर एक इंटरमीडिएट लेवल पर भी हो तो भी आप इन कैंडल्स का यूज़ कर सकते हो, बहुत ज़्यादा ये आपको फ़ायदा दे सकती हैं, बशर्ते कि इनका यूज़ आप सही जगह पर करो। यहाँ पर देखिए मार्केट आई, अगेन देखिए आपको मूवमेंट डाउन साइड की तरफ। अब फिर से हम लोग देख रहे हैं कि मार्केट हमारी रेंज पर जाए, हम इधर उधर से कुछ नहीं करेंगे, हमारा जो प्री डिफाइंड एरिया है। फिर से देखिए मार्केट यहाँ पर आई, यहाँ पर क्या हुआ, एक रिजेक्शन कैंडल, और तुरंत ही एक रेड कैंडल ने हमारी रिजेक्शन कैंडल के नीचे क्लोजिंग कर दी। हम लोग क्या करते हैं कि इस कैंडल के हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगाने के बाद में यहाँ पर ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं। तो ये सिंपली तरीका होता है किसी भी एक रेंज के पास से, एक लेवल्स के पास से हम लोग जब ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं, क्योंकि प्राइजेस के अंदर इस तरह के सिम्टम्स आप देखते होंगे अक्सर देखने को मिलते हैं कि प्राइस एक ही लेवल से कंफर्मेशंस दे रहा है, बार बार नीचे गिर रहा है, अगेन नीचे, again sell side, again sell side, और जैसे ही प्राइस का ब्रेकआउट होगा यहाँ से फिर हम लोग अपने ट्रेंड्स को चेंज करते हैं। लेकिन बेसिकली इस स्ट्रक्चर को हम लोग प्राइस रिवर्सल्स में यूज़ करते हैं। तो आई होप ये पाँच के पाँच पॉइंट्स आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर हुए होंगे, बहुत अच्छी तरह से समझ में आए होंगे।
परसिस्टेंट के अंदर देखिए हम लोगों ने जो अपनी एग्जिट की है एग्जैक्ट लेवल पर ड्रॉ कर दिया था। पूरा स्ट्रक्चर जो भी चीज़ें पाँच या छः जितने फॉर्मेशन अभी हमने आपको बताए ये सारे समझ में होंगे। कोई भी डाउट इनको लेकर के रहता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, उसका हंड्रेड एंड वन परसेंट रिप्लाई मिलेगा। ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे का profit, which is enough, I am satisfied. So thanks and we will meet again.